अब लोगों के पास यह सुविदा है कि रिटायर्मेंट के बाद मिलने वाली पेंसन की रकम को जादा तैक कर सकते हैं अब सवाल यह उड़ता है कि जादा पेंसन पाने का हकदार कौन है हमें जादा पेंसन पाने की सुविदा का इस्तमाल कहां करना चाहिए या नहीं तो चलिए सरकार की नई स्कीम में ऐसी सवाल के जवाब ढूनते हैं 2022 में सुप्रीम कोर्ट ने जो फैसला सुनाया था उसके मुताबित उची सैलरी वाले लोग भी पेंसन फंड में जादा पैसे जमा करा सकते हैं लेकिन इसके लिए सर्थ ये है कि ऐसी लोग कर्मचारी पैसन स्कीम के सदस एक सितमबर 2014 से पहले बने हो कोर्ट के फैसले को हम अलग-अलग सितियों में समझ सकते हैं अगर आप सितमबर 2014 से पहले रिटायर हुए हैं तो इस स्कीम का फायदा आपको तभी मिलेगा जब आपने जादा पैसन के लिए आविदन दिया हो और उसे एपी एफो ने मंजूर कर लिया हो अगर आपका आविदन एपी एफो ने खारिज कर दिया हो तब आपको ज़्यादा पैसन के लिए दोबारा आविदन करना होगा सुप्रीम कोड के फैसले में कहीं भी इस बात का जिक्री नहीं है कि जो लोग एक सितमबर 2014 से 4 नबंबर 2022 के बीच रिटायर हुए हैं वो ज़्यादा पैंसन पाने के योग नहीं है ये लोग इसके लिए आविदन दे सकते हैं ऐसे लोगों का आविदन अगर एफी एफो ने पहले खारिज कर चुका हो तो वह दोबारा आविदन दे सकते हैं इसके लिए आविदन का अंतिम तारिक 3 मार्च 2023 का है और आपको बता दे कि जो लोग कर्मचारी भविशनिदी के सदस सितमबर 2014 से पहले बने हैं और अभी नोकरी कर रहे हैं अगर इन्होंने जादा पिंचन स्कीम की सुविदान नहीं ली है तो ये लोग भी 3 मार्च 2023 तक आविदन दे सकते हैं अगर ऐसे लोगों का आविदन एपी आफो पहले खारिज कर चुके हैं तो भी ये नए आविदन दे सकते हैं सुप्रीम कोर्ट के फैशले का उन कर्मचारियों पर भी कोई असर नहीं पड़ेगा जिनका तनख्वा महिने के 15,000 से कम है लेकिन अब सवाल ये है कि अगर मेरी तनख्वा एक सितमबर 2014 से पहले 15,000 से कम थी जो उसके बाद बढ़ गई है तो क्या मैं ज़्यादा पैंसन वाले स्कीम का लाब उठा सकता हूं तो इसका सिधा जवाब नहीं सुप्रीम कोड का फैसला उन्ही करमचारियों पर लागो होता है जिनका तनख्वा एक सितमबर 2014 से 15,000 से ज़्यादा थी और आपको ये पता दे कि आप लोग कोई पैंसन कद मिलती है पैंसन आपके नोक्री से रीटायर होने के बाद मिलती है लेकिन इसके लिए कम से कम नोक्री के 10 साल का पूरा होना ज़रूरी है पैंसन के रासित तमिलनी सुरू होती है जब करमचारी की अमर 58 साल से ज़्यादा हो जाती है अगर कोई कर्मिचारी पचास से सलतावन साल के बीच नोकरी छोड़ देता है तो भी उसे पैंसन मिलेगी